कि असलाम अलेकूम आप लोगा ने न्यूस तो सुनी होगी कि पीएस 111 से लाड़काना से पेपल्स पार्टी हार गई और जीट यानि के ग्रैंड डेमोक्राटिक अलाइंस जो है वो जीट गया अब सुनने में बात बड़ी अच्छी लगती है लेकिन मेरा स्टैंड असा है क कि तमाम जितनी भी पार्टी हैं सिंकी वह सब मिलके कठी लड़ रही थी और प्रपार्टी के गएंस और वो जीट लें अब बिसिकली होगा क्या वहां पे जिस अवाम ने पेपल्स पार्टी से तंग आकर वोट दिया है ठीक है कि वहां पे काम नहीं हो रहा और तमाम के परच परखेवाइगा पार्टी अब होताय करते ही जो प्रेयर्रे भी घृब्स वैस्साफ होता रहा है और नहीं है उसकी और तौट जाती ठीकिया ना इंक्ते होते हैं अश्य काम व्यास बॉझा सब्सक्राव जो अवाम थी वोगा चाहती थी है कि अगर हम वोड़ दें तो हमें काम चाहिए तो उसका सियासिदानों ने ये तरीका निकाला कि वो MPMA ने इसको पैसे दे देते कि आप अपने हल्गे में काम करें अब MPMA का काम बन्यादी तोर पे हकूमत साजी नहीं है उसका काम है कानून साजी ठीक है अब वो बहुत सारे जब कानून साज मिल असंबलियों मिलके बैठें तो अपना एक लीडर मतईयन करते हैं और वो ली दिया इसने भी काम नहीं करवाया क्योंकि जो MPMA को पैसे मिलते हैं वो बिसिकली गवर्मेंट देती है और गवर्मेंट पेपल्स पार्टी तो कुछ भी नहीं देगी होगा क्या कि जब जनरल लेक्शन आएंगे लोग तंग आ जाएंगे तो इससे बहुत अच्छी सी वो भी जो है वो मायूस हो जाएंगे और इसके बाद यहां तो वोड़े ना बंद कर देंगे यहां फर दोबारा पीपल्स पार्टी की तरफ चले जाएंगे तो लॉंग टम में देखा जाते हैं यह चीज अच्छी नहीं है तो यह मेरा स्टैन्ड है मेरा उपिनियन है गल हो लाएंगे नहीं है।